दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप फेसबुक पर pre recorded video को लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आप लाइव स्ट्रीम करना सीख जाएंगे तो फेसबुक पर आप pre recorded video को लाइव स्ट्रीम करके आप अपने फॉलोअर्स को इंक्रीज़ कर सकते हैं, फेसबुक पेज को मोनेटाइज कर सकते हैं। तो कैसे लाइव स्ट्रीम करना है, आइए आज मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको दिखाता हूं कि कैसे आप फेसबुक पर pre recorded video को लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले फेसबुक ओपन कर लेते हैं। इस तरह से फेसबुक में हम लोग लॉगिन कर लेंगे और लॉगिन करने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा फेसबुक जो है पेज ओपन हो चुका है और राइट साइड में टॉप में आपको दिख रहा होगा फेसबुक पेज का आइकन। देखिए, टॉप में आपको फेसबुक पेज का आइकन दिख रहा है। यहाँ से आप स्विच करके अगर मल्टीपल पेजेस यूज़ करते हैं तो आप स्विच कर सकते हैं। आप जिस भी पेज पर लाइव करना चाहते हैं उसे आप सेलेक्ट कर ले। उसके बाद लाइव करने के लिए आपको एक स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। मैं आपको एक फ्री सॉफ्टवेयर के बारे में बताने वाला हूं जिससे आप आसानी से फेसबुक पर अपने pre recorded video को स्ट्रीम कर पाएंगे। उस सॉफ्टवेयर का नाम है OBS स्टूडियो। आप देख रहे होंगे गूगल में OBS स्टूडियो, इसे ओपन करें और यहाँ पे आपको विंडोज़, मैक OS और लिनक्स, ये तीनों ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं डाउनलोड करने के। जिस भी ऑपरेटिंग सिस्टम को आप यूज़ करते हैं, क्लिक करके आप अपने सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में इंस्टॉल कर लें। उसके बाद मैं यहाँ पे ऑलरेडी मैंने इंस्टॉल करके रखा है, इसलिए मेरा सॉफ्टवेयर जो है वो ओपन है। और इस तरह आपको इंस्टॉल कर लेना है और उसके बाद आपको भी इस तरह से ओपन कर लेना है सॉफ्टवेयर को। उसके बाद आपको फेसबुक को ओपन करना है और ओपन करने के बाद देखिए मिडिल में आपको जैसे ही पेज को ओपन करेंगे, मिडिल में आपको लाइव वीडियो का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। Live video, photos and videos, reels, यहाँ पे पोस्ट करने का भी ऑप्शन होता है। जस्ट उसके नीचे आपको लाइव वीडियो का ऑप्शन मिल जाता है। तो लाइव वीडियो पे सिंपली आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो मैं लाइव वीडियो पर क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पे देखिए नया इंटरफेस आ चुका है और यहाँ पे दो ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं, create live video event and पहला है गो लाइव। तो हम लोगों को गो लाइव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। नीचे गो लाइव का ऑप्शन दिख रहा होगा, वहाँ पे सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आप देखेंगे एक नया इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पर एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपको मिलेगा जिससे आप अपने लाइव स्ट्रीम को कर पाएंगे। यहाँ भी दो ऑप्शंस आपको मिलते हैं, एक वेबकेम, एक स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर। अगर आप pre recorded video को लाइव स्ट्रीम करना चाहते हैं तो हमेशा स्ट्रीम सॉफ्टवेयर वाले ही ऑप्शन को आपको चूज करना है। नीचे आप देख रहे होंगे आपको नज़र आ रहा होगा स्ट्रीम की, ये सबसे इम्पोर्टेंट होता है। ये जो स्ट्रीम की है, अगर आप वेबकेम पे क्लिक करेंगे तो ये स्ट्रीम की आपको नहीं शो होगा। तो आपको स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर में जाना है, क्लिक करना है। देखिए मैं दिखा दे रहा हूँ किस तरह से क्लिक करना है। सिंपली आप देखिए वेबकेम पे क्लिक करेंगे, इस तरह से वेबकेम सेलेक्ट हो जाएगा। स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर पे क्लिक करेंगे, स्ट्रीमिंग सॉफ्टवेयर सेलेक्ट हो जाएगा। नीचे की को कॉपी कर लेना है, ठीक है। ये जो स्ट्रीम की आपको दिख रहा है इसको सिंपली आपको कॉपी कर लेना, बगल में कॉपी का ऑप्शन है, जैसे ही क्लिक करेंगे आपका स्ट्रीम की कॉपी हो जाए। तो मैंने स्ट्रीम की को कॉपी कर लिया है। कॉपी करने के बाद मैं OBS studio, जी हाँ, जो सॉफ्टवेयर है जिससे मैं लाइव स्ट्रीम करने वाला हूँ, उसको ओपन करूँगा और सेटिंग्स में जाऊँगा। आप राइट साइड में देख रहे होंगे सेटिंग्स का ऑप्शन है। ये जो सेक्शन है आपके सॉफ्टवेयर में कहीं पर भी हो सकता है, जहाँ भी आप सेट करके रखेंगे। तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है सेटिंग्स में, एंड उसके बाद सेटिंग्स ओपन हो जाएगा। स्ट्रीम का ऑप्शन आएगा सेकेंड नंबर पे, स्ट्रीम पे जाइए और पहले से अगर कोई की डला हुआ है तो उसको रिमूव कर दें, ठीक है। बैक स्पेस दबा के आपको पूरा की को रिमूव कर देना है। और मैं आपको दिखा देता हूँ, इस तरह से पूरा कंप्लीट रिमूव करना है और यहाँ पे नया वाला जो की है उसको पेस्ट कर देना है। नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा अप्लाई एंड ओके, ठीक है, नज़र आ रहा होगा अप्लाई एंड ओके। तो अप्लाई एंड ओके पे आपको क्लिक कर देना है, आपका जो की है वो सेट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए स्ट्रीम की आपने सेट कर दिया है और यहाँ पे प्लस में आपको क्लिक करना है, ठीक है। प्लस पे जैसे ही क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर प्लस का ऑप्शन है, लेफ्ट साइड में नज़र आ रहा होगा, क्योंकि जिस pre recorded video को हम लोगों को स्ट्रीम करना है उसके लिए मीडिया सोर्स पे जाना है। प्लस पे क्लिक कीजिए, मीडिया सोर्स पे आप क्लिक कीजिए, ठीक है। मैं डेमो कर रहा हूँ इसलिए मैं डेमो वीडियो यहाँ पे कर देता हूँ, डेमो कर देता हूँ, और आप जो भी पर्पज़ से आप करेंगे आप वहाँ पे सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ब्राउज़ का ऑप्शन है, ठीक है, आपका लोकल फोल्डर ओपन हो जाएगा और यहाँ से जिस भी वीडियो को आप लाइव करना चाहते हैं यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट एंड नीचे ओपन का ऑप्शन है, ओपन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही ओपन पे क्लिक करेंगे वीडियो यहाँ पे आ जाएगा। देखिए यहाँ पे एक लूप का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। लूप पे अगर आप क्लिक करेंगे तो एक ही वीडियो जो है वो बार बार जो है वो लाइव होता रहेगा जब तक आप इसे स्टॉप नहीं करेंगे। अगर आप लूप पे क्लिक नहीं करेंगे तो जितने भी मिनट का वीडियो है वो एक साथ चलेगा और फिर लाइव जो है एंड हो जाएगा। लेकिन अगर आप लूप पे क्लिक कर देंगे तो सेम वीडियो जो है वो बार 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 लाइव होता ही रहेगा जब तक आप मैनुअली उसे बंद ना करें। तो आप लूप पे क्लिक कर दें, क्योंकि आपकी दो मिनट की वीडियो वीडियो होगी, अगर आप उसको लूप में कर देंगे तो वो दो मिनट की वीडियो जितने देर आप चाहें, दो घंटे भी चाहे तो आप लाइव कर सकते हैं। दो घंटे, चार घंटे मीन्स ये आपके ऊपर है कि आप कितने देर लाइव करना चाहते हैं। उसके बाद नीचे ओके पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए जहाँ पे ए, मैंने सेटिंग्स पे क्लिक किया था उसके जस्ट ऊपर जो है स्टार्ट स्ट्रीमिंग का ऑप्शन है, ठीक है। आपको ब्लू कलर में स्टार्ट रिकॉर्डिंग दिख रहा होगा, उसके जस्ट ऊपर है स्टार्ट स्ट्रीमिंग, वहीं पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जो स्ट्रीमिंग है वो फेसबुक से कनेक्ट हो जाएगा। अभी लाइव नहीं होगा, केवल कनेक्ट होगा। कैसे लाइव होगा वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा, ठीक है। और अब जो है ये आपका लगभग सेट हो चुका है। स्टार्ट स्ट्रीम पे मैंने क्लिक कर दिया है और उसके बाद देखिए कि वो जो वीडियो है फेसबुक पर आ चुका है, ठीक है। वो जो वीडियो है जो मैंने सेलेक्ट किया था वो फेसबुक पे आ चुका है। अब क्या करना है, तो जैसे ही फेसबुक पेज पे आप आएंगे, देखें यहाँ पे कंप्लीट पोस्ट डिटेल, यहाँ पे पोस्ट डिटेल आपको ज़रूर डालनी होती है। पोस्ट डिटेल का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगा, या आप कंप्लीट पोस्ट डिटेल पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप आ जाएंगे। टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पे लिखना है। तो मैंने ओम मेडिटेशन का वीडियो है जो मैं यहाँ पे लाइव कर रहा हूँ, तो ओम मेडिटेशन में यहाँ पे लिख देता हूँ, ओम साउंड लिख देता हूँ और इसको मैं कॉपी करके नीचे भी मैं पेस्ट कर देता हूँ डिस्क्रिप्शन में। डिस्क्रिप्शन कभी ब्लैंक नहीं छोड़ना है, ठीक है। सेव पे क्लिक करना है। अब ये जो है आप यहाँ देखिए नीचे लेफ्ट साइड में गो लाइव का ऑप्शन आ चुका है। सिंपली मैं क्लिक करूँगा और ये जो है गो लाइव हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए गो लाइव, ठीक है, गो लाइव पे क्लिक कर देना है। ये, ये लाइव हो चुका है, ठीक है। सारा डिटेल यहाँ पे शो हो रहा है। एंड लाइव वीडियो यहाँ पे क्लिक करके आप एंड कर सकते हैं। क्योंकि मैंने लूप पे क्लिक किया, क्योंकि मैंने वहाँ पे लूप वाले ऑप्शन पे क्लिक किया है, तो ये अब लाइव चलता ही रहेगा जब तक मैनुअली मैं इसे बंद नहीं करूँगा। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे मोबाइल पे ये नज़र आ रहा होगा, ठीक है। आप जानना चाहते होंगे कि मोबाइल पे ये कैसा लाइव दिख रहा है, तो सिंपली मोबाइल पे पेज को ओपन करें और यहाँ नीचे देखिए, ठीक है, इस तरह से यहाँ पे लाइव शो हो रहा है। फटाफट खबर is live now. आप यहाँ से शेयर कर सकते हैं, आप अपने फ्रेंड्स को मैसेज कर सकते हैं, आपके जो भी फ्रेंड्स हैं उस उनके होम पेज में भी ये शो हो रहा होगा। तो ये तरीका है, तरीके को आजमाएं और pre recorded video को live stream करें। Thank you.